आपको आलू खाना पसंद है तो ये रेसिपी आपके लिए है। ये है आलू का पराठा, लेकिन ढाबा स्टाइल। ढाबे वाले आलू का पराठा बहुत ही अच्छा बनाते हैं ना, और खाने में तो मज़ा ही आ जाता है जब इसके ऊपर बटर होता है, दही होता है साथ में। तो मैं आज आपके लिए वही वाली रेसिपी लेकर आई हूँ, तो आइए बनाते हैं इसे। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं ले रही हूँ तीन उबले हुए आलू। तीन आलू से ना आप छः पराठे आराम से बना सकते हैं। ढाबे वाले क्या करते हैं ना, हाथ से मसलते नहीं हैं, उसको क्या है ना, चाकू से इस तरीके से पतले पतले स्लाइसेस में काट लेते हैं। ये उनका फास्ट तरीका होता है आलू का पराठा बनाने का। आप ऑर्डर करके देखें ना, आप जाके फिर वहाँ पे देखें वो किस तरीके से बनाते हैं। तो बस अब इसमें आधा छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच काला नमक, धनिया पत्ती आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, लाल मिर्च पाउडर आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, नमक भी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दें। अब यहाँ पर आप चाहें तो लहसुन और हरी मिर्च डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें लहसुन और हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है। बस अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। चलिए अब पराठा बना लेते हैं। तो पराठा बनाने के लिए ना जो आटा होता है एकदम सॉफ्ट होना चाहिए। आटा जब आपका सॉफ्ट होगा ना, जब आप उसमें कोई भी चीज़ स्टफ़ करके बनाएंगे तो वो फटेगा नहीं। इसलिए कोई भी पराठा बना रहे हो, चाहे वो मटर हो, आलू हो, गोभी हो, किसी भी चीज़ का पराठा अगर बना रहे हैं तो उसका जब आटा आप गूँथे ना, एकदम सॉफ्ट तैयार करें। तो बस हल्का सा मोटा मैंने इसे बेल लिया है पूड़ी के साइज़ का। अब क्या करना है ना, इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें लगा रही हूँ अचार का मसाला। आप मिर्च का अचार, आम का अचार, किसी भी अचार का मसाला थोड़ा सा एक बोल में ले लें और थोड़ा-थोड़ा हर जब भी हम पराठा बेलेंगे ना, उस पर एक लेयर इस तरीके से लगा देंगे। इससे जो पराठे का स्वाद है ना, एकदम लाजवाब हो जाएगा। तो बस अब इसके बीच में ये आलू जो हमने तैयार करके रखा है उसे लगा दें और इस तरीके से ना हम फोल्ड करेंगे। मैं आपको बेहद सिंपल तरीका बता रही हूँ, अगर आपने पहले कभी नहीं बनाया ना तो भी आप ये रेसिपी बहुत आसानी से बना सकते हैं। देखिए आप चाहें तो इसके जो ऊपर का एक्स्ट्रा आटा है वो निकाल सकते हैं, नहीं तो नहीं तो इसी के साथ आप फोल्ड करके इसको आप बेल लें। हाथों से क्या है ना, हल्का सा इस तरीके से बड़ा कर लेंगे और जिस तरफ से हमने इसे बंद किया है ना, वो वाला हिस्सा हम ऊपर की साइड रखेंगे और चिकना वाला हिस्सा हम नीचे की साइड रखकर इसे हल्के हाथों से घुमाते हुए बेल लेंगे। देखिए ये जो तरीका है ना बेलने का, आप कोई भी स्टफिंग वाला पराठा बनाते हैं इस तरीके से अगर बेलते हैं ना, मतलब जिस तरी जिस तरफ से हमने बंद किया है वो वाला हिस्सा ऊपर रखें, चिकना वाला हिस्सा नीचे रखें, तो जब भी आप पराठे बेलेंगे वो फटेगा नहीं। इस चीज़ का आप ध्यान रखें।
तो चलिए ये सारे पराठे मैंने बेल कर तैयार कर लिए हैं, अब इसे सेक लेते हैं। तो सेकने के लिए आप ऑयल भी ले सकते हैं, देसी घी भी ले सकते हैं। मैं तो क्या है ना, सिर्फ देसी घी का इस्तेमाल करती हूँ पराठे वगैरह बनाने के लिए। सेहत के लिए भी अच्छा होता है, सुबह सुबह खाना होता है तो सेहत तो भाई सबसे पहले है। तो बस हल्का सा घी लगाते हुए इसको हम दोनों तरफ से सेक लेंगे। तवे पर डालने के बाद ना कुछ सेकंड्स के लिए आप छोड़ दें, उसके बाद इसे पलट दें, फिर इसके ऊपर घी या तेल लगाते हुए ना अच्छे से सेक लेंगे। गैस का फ्लेम इस समय ना मीडियम से हाई के बीच में रखें। बस अब इसको करारा बनाने के लिए ना हम पलटे की सहायता से इसको दबाते हुए सेकेंगे इस तरीके से। ये भी जो तरीका है ना, paratha टेस्टी बने ये करना भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसे गरम-गरम सर्व करेंगे ना तो खाने में लाजवाब लगेगा। इसके ऊपर थोड़ा सा बटर डाल दें पसंद करते हैं तो, साथ में दही रख दें, हरी चटनी रख दें, देखिए मज़ा ही आ जाएगा। बस इसी तरीके से सारा जो paratha है ना सेक कर तैयार कर लेंगे। तो मैंने सारे पराठे ना इसी तरीके से सेक कर तैयार कर लिए हैं। खाने में लाजवाब, बनाने में बेहद सिंपल और बस जिसे खिलाएंगे ना वो आपके तारीफ़ों के पुल बांधेगा। तो कैसी लगी आज की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.